नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dhauladhar updates में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में बम्पर सरकारी भर्ती जो है निकली है। तो इसमें जो है टोटल दो सौ बहत्तर पदों पर जो है ये भर्ती होगी। तो इसकी लास्ट डेट जो है 26 जून 2020 है एप्लीकेशन फॉर्म भरने की। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इन्होंने जो है एप्लीकेशन फॉर्म भरना जो है कब से स्टार्ट करने हैं और इसमें आपके लिए कितनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन इन्होंने मांगी है और कौन-कौन सी जो है पोस्टें भरी जाएंगी। तो वेरियस पोस्टें जो है इन्होंने निकाली हैं। तो इसमें जो है आपके लिए कितनी इन्होंने एप्लीकेशन फ़ीस रखी है और क्या जो है सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा इन दो सौ सत्तर से अधिक पदों को भरने के लिए, और क्या जो है एग्ज़ाम में ये सिलेबस जो है पूछेंगे और कितने मार्क्स का जो है आपका एग्ज़ाम होगा। तो उसके बारे में पूरी जानकारी जो है आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। तो वीडियो पर एंड तक बने रहें, तभी आपको जो है पूरी इन्फॉर्मेशन सही से पता लग पाएगी। उससे पहले अगर आप हिमाचली हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हिमाचल प्रदेश की आगे आने वाली हर लेटेस्ट ब्रेकिंग अपडेट की जो है आपको नोटिफिकेशन मिल सके। क्योंकि इस चैनल पर जो हम एजुकेशन के रिलेटेड और एचपी गवर्नमेंट जॉब जो हिमाचल प्रदेश में निकलती हैं तो उसकी नोटिफिकेशन जो है आपको देखने को मिलेगी इन फ्यूचर। तो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये जो दो सौ बहत्तर पोस्टें जो निकाली गई हैं हिमाचल प्रदेश में, तो ये हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला में जो है ये पोस्टें निकाली गई हैं। आप देख सकते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन जो है इन्होंने निकाली है ये एडवर्टाइजमेंट नोटिस। तो ये एक जून दो हज़ार बीस को ये एडवर्टाइजमेंट निकाली गई है। तो इसकी इन्होंने ओपनिंग डेट जो है पाँच जून दो हज़ार बीस से जो है आप एप्लीकेशन फॉर्म को जो है भर सकते हैं और क्लोजिंग डेट उन्होंने बता रखी है छब्बीस जून दो हज़ार बीस। तो इन्होंने जो पोस्ट ऑफ कैटेगरी है ये ए बी सी डी और रेगुलर पोस्टें भी इन्होंने निकाली हैं, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भी पोस्टें निकाली हैं और डेली बेसिस पे जो भी है इन्होंने पोस्टें निकाली हैं हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला में। तो ये इन्होंने पोर्टल बता रखे हैं, इन पोर्टल में जाकर जो है आप एप्लीकेशन फॉर्म को जो है भर सकते हैं। और लास्ट डेट जैसा कि मैंने आपको बता दी है कि छब्बीस जून दो हज़ार बीस है। तो पोस्ट की बात कर लेते हैं हम। तो इसमें जो सबसे पहले जो पोस्ट भरी जाएगी ये लाइब्रेरियन की पोस्ट भरी जाएगी। तो इसमें इन्होंने एक पोस्ट रखी है, कैटेगरी बी की ये पोस्टें हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन इन्होंने बता रखी है यहाँ पे। और जो अगली पोस्ट है ये असिस्टेंट लाइब्रेरियन की है, एचपीयू मेन लाइब्रेरी की। तो इसमें पे स्केल जो है आप देख सकते हैं कितना जो है दिया जाएगा। तो दो पोस्टें जो है इन्होंने रखी हैं। और अगली जो थर्ड पोस्ट है ये असिस्टेंट लाइब्रेरियन आरसी धर्मशाला के लिए है। तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये पोस्टें भरी जाएंगी, धर्मशाला की कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है। और जो लाइब्रेरियन की जो इन्होंने पोस्टें निकाली हैं और असिस्टेंट लाइब्रेरियन एचपीयू में जो निकाली है ये रेगुलर बेसिस पे पोस्टें हैं, आप देख सकते हो। तो एक पोस्ट जो है ये आरसी धर्मशाला की है। तो सीरियल नंबर एक से लेकर तीन तक जो पोस्ट हैं इनके लिए इन्होंने जो यूजीसी अंडर रेगुलेशन 2018 के जो प्रिस्क्राइब्ड इन्होंने क्राइटेरिया जो रखा है इस जो विड नोटिफिकेशन के हिसाब से, तो आप जो है इसको यूजीसी वेबसाइट में जाकर जो है चेक कर सकते हो जो क्राइटेरिया उन्होंने रखा है। तो उस हिसाब से एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है होगी इन जो तीन पोस्ट जो है इन्होंने निकाली हैं ये सीरियल नंबर एक से लेकर तीन तक। तो अगली पोस्ट की बात कर लेते हैं हम फोर्थ पोस्ट के बारे में। तो ये मेडिकल ऑफिसर डेंटल की पोस्ट है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भरी जाएगी। एक पोस्ट निकाली है, bachelor of dental surgery degree होनी चाहिए आपके पास और इसमें रजिस्टर होना चाहिए आप स्टेट डेंटल काउंसिल में। और इसके लिए डिज़ायर क्वालिफिकेशन उन्होंने रखी है post graduate degree MDS in dentistry. तो अगली पोस्ट जो है ये मेडिकल ऑफिसर एलोपैथिक की पोस्ट है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पोस्ट भरी जाएगी। एक पोस्ट जो है इन्होंने रखी है, तो इसमें जो है आपको recognised medical qualification included in the first और second schedule of part two of the third schedule other than जो है काउंसिल एक्ट जो है इन्होंने बता रखा है कि ये क्वालिफिकेशन जो है आपके पास होनी चाहिए। तो डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन जो है पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री और डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए फर्स्ट और second schedule of part two of the third schedule, तो जिस एक्ट में जो इन्होंने बता रखा है इंडियन मेडिकल काउंसिल एक्ट के हिसाब से। तो आप जो है वीडियो को पॉज करके जो है आप देख सकते हो। तो अगर मैं डिटेल में बता ले पड़ा तो वीडियो लंबी बन जाएगी। तो आगे जो पोस्ट है ये ये असिस्टेंट आर्किटेक्ट की पोस्ट है, तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये पोस्ट भरी जाएगी। पे स्केल आप देख सकते हो इसमें पंद्रह हज़ार से जो है स्टार्ट है, एक पोस्ट जो है भरी जानी है। तो इसमें डिग्री इन आर्किटेक्चर और its equivalent from a recognised university जो है आपकी डिग्री होनी चाहिए सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के, और टू ईयर जो है आपका जो है एक्सपीरियंस भी इन्होंने मांगा है। तो अगला जो पोस्ट है ये अगली पोस्ट पब्लिक रिलेशन ऑफिसर की है, पीआरओ। तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये पोस्ट भरी जानी है। एक पोस्ट है bachelor of journalism and mass communication और बैचलर ऑफ पब्लिक रिलेशन और bachelor of public relation and advertising from the recognised university से आपकी जो है डिग्री होनी चाहिए। तो post graduate degree diploma in journalism and mass communication में आपका होना चाहिए, इन्होंने और करके जो बता रखी है क्वालिफिकेशन। तो नेक्स्ट एट्थ जो पोस्ट है ये सिस्टम एनालिस्ट की पोस्ट है, यूआईटी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पोस्ट भरी जानी है, एक पोस्ट है। तो आपकी बैचलर डिग्री होनी चाहिए computer science and engineering, computer application, information technology और its equivalent from a recognised university, state या एचपी या सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए इंस्टीट्यूट। तो उन्होंने मास्टर डिग्री भी जो है बता रखी है कि फिजिक्स, मैथमेटिक्स, इकोनॉमिक्स, स्टैटिस्टिक्स और post graduate diploma at least one year का हो तो वो वो भी इसको जो है अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि पीजीडीसीए डिप्लोमा होता है। तो और करके जो है इन्होंने क्वालिफिकेशन बता रखी हैं। और B level course from D O E A C C society national institute of electronics का भी हो तो भी आप जो है फॉर्म भर सकते हैं ये। तो अगली जो पोस्ट है नाइन्थ नंबर पे, ये कंप्यूटर प्रोग्रामर की पोस्ट है, तो ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भरी जानी है। दो पोस्ट जो है इन्होंने रखी है, एससी की एक है, ओबीसी की एक पोस्ट है यूआर की। तो इसमें जो है क्वालिफिकेशन है एमसीए और BE BTech degree in information technology, computer science engineering होनी चाहिए आपके पास, बी लेवल कोर्स होना चाहिए N N I E L I T सोसाइटी का, तो वो इसको जो है भर सकते हैं। और एटलीस्ट सिक्स ईयर एक्सपीरियंस जो है इन्होंने मांगा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी क्वालिफिकेशन। तो नेक्स्ट कैटेगरी जो है ये सी कैटेगरी में जो पोस्टें आती हैं उनके बारे में बताएंगे। तो लो ऑफिसर की पोस्ट है, इसमें तीन पोस्ट जो है यूआर की भरी जानी है, तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये पोस्ट भरी जानी है। तो a professional degree in law from a recognised university से आपकी होनी चाहिए और फाइव ईयर का आपका जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए एडवोकेट का। तो इलेवंथ पोस्ट जो है असिस्टेंट लाइब्रेरियन की है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये पोस्ट भरी जानी है। HPU model school general की एक पोस्ट जो उन्होंने रखी है और university institute of technology UIT की, इसमें भी जो है इन्होंने एक पोस्ट रखी है। तो ये लाइब्रेरियन की पोस्ट जो है भरी जानी है दोनों। तो इसमें इन्होंने क्वालिफिकेशन बता रखी है, ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए। तो अगली जो है ये पोस्ट क्लर्क की पोस्ट है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे। तो ये टोटल पोस्टें फिफ्टी फोर हैं, तो सबसे ज़्यादा पोस्टें हैं ये, तो पच्चीस जनरल की हैं और ईडब्ल्यूएस की आठ हैं, एससी की ग्यारह हैं, एसटी की चार हैं, ओबीसी की छः पोस्टें हैं। तो आप जो है देख सकते हैं कैटेगरी वाइज उसमें बैचलर डिग्री होनी चाहिए आपके पास और आपकी मिनिमम स्पीड जो टाइपिंग की होनी चाहिए थर्टी वर्ड्स पर मिनट इंग्लिश के और ट्वेंटी फाइव वर्ड्स पर मिनट होने चाहिए हिंदी टाइप राइटिंग के। और अगली जो पोस्ट है ये जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की आईटी की पोस्ट है, जेओ आईटी की। तो इसमें जो है थर्टी सेवन पोस्टें जो है भरी जाएंगी टोटल, जनरल की अठारह हैं। तो इसमें जो क्वालिफिकेशन की बात कर लें, ten plus two examination pass होना चाहिए आपका और इसमें matriculation from recognised board of school education और वन ईयर आपका डिप्लोमा होना चाहिए, certificate from industrial training institute ITI का या आईटी सेक्टर का। तो इसमें इन्होंने बता रखी हैं कि ईडब्ल्यूएस की तीन है, एससी की सात है और एसटी की एक है, ओबीसी की आठ है। तो आप जो है पे स्केल दे सकते हो। और इसमें भी इन्होंने जो है टाइपिंग टेस्ट जो है ये आपका होगा, तो इसमें इन्होंने मांगा है कंप्यूटर टाइपिंग स्पीड भी जो है मांगी है। तो नेक्स्ट पोस्ट है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट अकाउंट्स की पोस्ट है, ये चार पोस्ट जो है भरी जानी है, जनरल की तीन है, एससी की एक है। तो इसमें आपकी बीकॉम होनी चाहिए, फिफ्टी परसेंट मार्क्स से आप पास होनी चाहिए उसमें। और desirable qualification training and proficiency is used for the accounting software like Tally, SAP, ERP आपको आना चाहिए। तो नेक्स्ट जो पोस्ट है ये लैंग्वेज टीचर की पोस्ट है, एलटी की कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे एचपीयू मॉडल स्कूल में जो है पोस्ट भरी जानी है, जनरल की एक पोस्ट है। इसमें आपकी बीए होनी चाहिए with Hindi as an elective subject आपकी होनी चाहिए और टू ईयर डिप्लोमा होना चाहिए एलिमेंट्री का। और इसमें बीए की आपकी एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए जो उन्होंने बता रखे हैं, और one year bachelor in education BEd. तो आप जो है क्वालिफिकेशन को ध्यान से देखें और फिर ही आप जो है फॉर्म भरें। तो नेक्स्ट पोस्ट जो है ये पोस्ट सिक्सटीन नंबर की जो पोस्ट है ये डाटा एंट्री ऑपरेटर की है, तीन पोस्ट जो है भरी जानी है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर। तो इसमें आपकी टेन प्लस टू होनी चाहिए और इसमें डिप्लोमा होनी चाहिए आपके पास एटलीस्ट सिक्स्थ मंथ का, सिक्स मंथ का जो है आपके पास ड्यूरेशन का कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए। तो नेक्स्ट जो है ये जूनियर इंजीनियर सिविल इंजीनियर की पोस्ट जो है इन्होंने निकाली है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर। सात पोस्टें हैं टोटल, तो जनरल की चार हैं, ईडब्ल्यूएस की एक है, एससी की एक है, ओबीसी की एक है। तो इसमें जो है आपकी टेन प्लस टू मैट्रिक्स और टेन प्लस टू होनी चाहिए और इसमें आपकी रेगुलर जो है फुल डिप्लोमा होना चाहिए सिविल का जो तीन साल का होता है, और बीई बीटेक डिग्री होनी चाहिए। दोनों हैं जो ही इसको अप्लाई कर सकते हैं, जिन्होंने डिप्लोमा किया है वो भी और जिन्होंने डिग्री करी है वो भी इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं, जो सात पोस्टें सिविल इंजीनियरिंग की निकाली गई हैं। तो नेक्स्ट पोस्ट है जो ये जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की पोस्ट है, टोटल तीन पोस्ट जो है इन्होंने निकाली है। तो इसमें डिग्री डिप्लोमा आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियर और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग का होना चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट जो है कंडक्टर की पोस्ट है, तो दो पोस्ट जो है इन्होंने कंडक्टर की रखी हैं। तो इसमें टेन प्लस टू आप पास होने चाहिए और कंडक्टर का आपके पास लाइसेंस होना चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट जो है ये जेबीटी की है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे पोस्ट होनी है और एचपी मॉडल स्कूल में ये पोस्ट भरी जानी है, दो पोस्टें हैं। तो इसमें आपके टेन प्लस टू में फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और senior secondary school with fifty percent marks और रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड स्कूल और टू ईयर जो है आपके पास जूनियर बेसिक टीचर कोर्स जो है होना चाहिए, जो कि डीएलएड बोलते हैं, तो वो आपके पास जो है होना चाहिए। तो नेक्स्ट जो है इन्होंने बता रखी हैं पोस्टें और कर कर, तो आप जो है ध्यान से वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। तो ये ट्वेंटी वन नंबर पे जो है ड्राइवर की पोस्ट है, तो ड्राइवर की पोस्ट जो है इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भरी जानी है, एक पोस्ट जो है इन्होंने रखी है। आपके पास जो है टेंथ क्वालिफिकेशन होनी चाहिए और ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए आपके पास हैवी ट्रांसपोर्ट का। और जो ट्वेंटी टू पोस्ट है ये ड्राइवर की है, तो इसमें पांच पोस्ट जो है भरी जानी है, ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर। टेंथ का आपके पास क्वालिफिकेशन होना चाहिए और हैवी ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए आपके पास और लाइट व्हीकल का हिली ट्रेन का लाइसेंस होना चाहिए। ट्वेंटी थर्ड पोस्ट जो है ऑक्सिलरी नर्स मिडवाइफ की पोस्ट जो है ये भरी जानी है, एक पोस्ट है, तो मैट्रिकुलेशन आपकी होनी चाहिए और one and half year multipurpose health worker training course जो है आपके पास होना चाहिए। तो नेक्स्ट कैटेगरी जो है ये डी कैटेगरी में जो पोस्टें आती हैं उनकी बात कर लेते हैं। पीएन की पोस्टें जो है सबसे ज़्यादा पोस्टें जो है नाइन्टी टू पोस्टें जो है ये जो ये एडवर्टाइजमेंट निकाली गई है इसमें जो है नाइन्टी टू पोस्टें जो है सबसे ज़्यादा ये पीएन की पोस्टें भरी जानी है। डेली बेसिस पे जो है ये पोस्टें भरी जाएंगी। तो इसमें इन्होंने जो है मैट्रिक जो है पास मांगी है। तो आगे चौकीदार की पोस्ट है, तो ट्वेंटी एट पोस्ट जो है चौकीदार की भरी जाएंगी डेली बेसिस के ऊपर। तो जो रेट होंगे वो एचपी गवर्नमेंट के जो नोटिफाई किए गए हैं उनके हिसाब से। तो इन्होंने जो है टेंथ क्वालिफिकेशन जो है रखी है माली के लिए भी, जो कि सात पोस्टें भरी जानी है और बेलदार की दो पोस्टें भरी जानी है।
मेस हेल्पर की जो है छः पोस्टें भरी जानी है। इनके लिए जो है मिडिल स्टैंडर्ड एग्जामिनेशन जो है पास होना चाहिए आपके पास। और सीवरमैन के लिए जो है तीन पोस्टें भरी जानी हैं। तो टोटल जो है दो सौ बहत्तर पोस्टें जो हैं ये सरकारी पोस्टें जो हैं भरी जानी है। तो डिजायरेबल क्वालिफिकेशन जो है ऑल अबव मेंशन पोस्ट जो है आपके पास नॉलेज होनी चाहिए custom manner dialects of Himachal Pradesh की, और suitability appointment in the particular condition privilege in Himachal Pradesh की आपके पास जो है नॉलेज होनी चाहिए। और the post of regular contract daily wages basis will be a part per of rule of university के हिसाब से जो है ये पोस्टें होंगी। तो एब्रीवेशन जो है इन्होंने बता रखी है। तो आगे हम बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट एज की बात कर लेते हैं। तो आपकी जो सीरियल नंबर चार से लेकर उनतीस तक जो है सीरियल नंबर है ये बता रखा है इन्होंने, उनके लिए जो है अठारह से पैंतालीस साल जो है इन्होंने एज रखी है। तो आगे इन्होंने जो रिजर्वेशन बता रखी है S C S T O B C category के लिए, तो उन्होंने जो है सर्टिफिकेट वगैरह के बारे में भी आगे बता रखा है। तो अब फ़ीस की बात कर लेते हैं, तो कितनी फ़ीस जो है आपको देनी होगी एप्लीकेशन फॉर्म की। तो जो जनरल कैटेगरी के हैं उनके लिए जो है जो कैटेगरी बी में जो पोस्टें आती हैं उनके लिए दो हज़ार जो है पर पर्सन जो है ये फ़ीस होगी। और जो सी एंड डी कैटेगरी के लिए है जनरल कैटेगरी में, तो उनके लिए बारह सौ फीस लगेगी। और जो S C S T O B C Himachal Pradesh के हैं उनके लिए जो है ये जो बी कैटेगरी की जो पोस्ट है उनके लिए हज़ार रुपये फ़ीस है, और छः सौ रुपये जो है वो सी एंड डी कैटेगरी के लिए है जो S C S T O B C और E W S B P L के जो हिमाचल प्रदेश में है। और नेक्स्ट जो है एक्स सर्विस मैन के लिए कोई फ़ीस नहीं लगेगी। तो आगे बात कर लेते हैं मोड ऑफ पेमेंट जो है आपका इन्होंने बता रखा है कि इंटरनेट बैंकिंग जो डेबिट क्रेडिट ऑनलाइन जो है आपका होगा, तो ऑफलाइन जो है आपकी फ़ीस जमा नहीं करवाई जाएगी, तो ऑनलाइन ही जो है सबमिशन होगी। तो आगे इन्होंने बता रखा है कि fees once paid to be refunded, तो आपकी जो है कोई फ़ीस जो है अगर एक बार पे कर दी तो वो रिफंड नहीं होगी फ़ीस, तो इन्होंने नोट रिफंडेड जो है बता रखा है। तो जो claiming fee exemption should be possess valid certificate on the respective category on the last date of submission online application form जो है उनकी हिसाब से जो है क्लेम जो है होगा फ़ीस का, जो एग्जम्पशन होगी कैटेगरी के हिसाब से। तो आगे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस जो है इन्होंने बता रखी हैं, टर्म एंड कंडीशंस, जो कि यूज़र आईडी जैसे कि आपको बनाना होता है, फ़ोटो कितने साइज़ की होनी चाहिए, सिग्नेचर आपकी कितने साइज़ की होनी चाहिए जो आप अपलोड करोगे, और कैटेगरी का जो ये नंबर वगैरह मांगते हैं जो आपके सर्टिफिकेट में लगे होते हैं, ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर वगैरह। तो लास्ट डेट जो है छब्बीस छः दो हज़ार बीस को जो लास्ट डेट है इनकी। तो अब आपको जो है ये सारा कुछ जो है आपको एडवर्टाइजमेंट में मिल जाएगा, तो आप एचपी की वेबसाइट में ये आपको एडवर्टाइजमेंट मिल जाएगी पूरी पीडीएफ। तो आपको मैं मेन मेन बता देता हूँ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो ध्यान में रखने वाली बातें होती हैं। तो आगे हम बात करते हैं हम जो कि सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। तो सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, तो सिलेक्शन प्रोसेस जो है ये सीरियल नंबर वन टू थ्री के लिए प्रिस्क्राइब्ड यूजीसी जो रेगुलेशन होंगे उस हिसाब से होगा। और ये फोर से लेकर सीरियल नंबर नाइन तक जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा ये scheme of examination process of selection के लिए ऑब्जेक्टिव टाइप रिटन टेस्ट जो होगा जनरल नॉलेज का ये फोर्टी मार्क्स का होगा। और जो आपके सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट होगा कंसर्न फील्ड के हिसाब से वो हंड्रेड मार्क्स का जो है ये आपका लेंगे। तो टोटल इंटरव्यू को मिलाकर जो है साठ मार्क्स जो है इंटरव्यू और पर्सनैलिटी टेस्ट को मिलाकर आपकी दो सौ मार्क्स का जो है ये सीरियल नंबर कैटेगरी we के जो पोस्ट हैं सीरियल नंबर चार से लेकर नौ तक उनके लिए जो है ये क्राइटेरिया जो है इन्होंने रखा है सिलेक्शन प्रोसेस का। और आगे जो सिलेबस रहेगा आपका written objective type question exam जो पूछे जाएंगे एग्जामिनेशन में, तो इसके लिए आपके जनरल नॉलेज जो है आपको पूछी जाएगी, जो कि फोर्टी मार्क्स के फोर्टी क्वेश्चन होंगे, एक एक नंबर का एक मार्क एक क्वेश्चन होगा। और इसमें जनरल नॉलेज होगी हिमाचल प्रदेश की, इंटरनेशनल की, नेशनल की, और आपके जो डिवीज़न ऑफ मार्क्स जो होंगे ट्वेंटी टेन टेन रिस्पेक्टिवली जो है पूछे जाएंगे। तो एच पी जी के के ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, टेन मार्क्स के इंडिया एंड इंटरनेशनल जीके के होंगे, और टेन मार्क्स के जो हैं वो इंटरनेशनल जीके के होंगे। दोनों के मिलाकर जो है टेन टेन मार्क्स जो है इन्होंने बता रखे हैं। और जो आपका रिलेटिव एप्टीट्यूड टेस्ट होगा वो दस उन्होंने सौ क्वेश्चन पूछने हैं सौ नंबर के। तो पर्सनैलिटी टेस्ट और इंटरव्यू साठ नंबर का होगा, टोटल दो सौ नंबर का जो है ये आपका पर्सनैलिटी प्लस जो रिटन एग्जाम होगा उसको मिलाकर, और टोटल जो है वन फोर्टी क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे आपके रिटन एग्जाम में। तो टू एंड हाफ आवर्स जो हो ड्यूरेशन होगी, और इसमें आपके one ratio six plus three जो है आपके एडिशनल पोस्ट के लिए जो मार्क्स जो है ये रेशो के हिसाब से क्वालिफाई रिटन टेस्ट जो होगा उस हिसाब से जो है आपकी अपॉइंटमेंट जो है करेंगे। तो जो आगे सीरियल कैटेगरी सी के सीरियल नंबर टेन से लेकर ट्वेंटी थ्री तक जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा वो रिटन ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जामिनेशन होगा एटी फाइव मार्क्स का। तो ये इन्होंने बता रखा है पोस्ट के लिए for post of junior office assistant के लिए जो है टाइपिंग टेस्ट भी जो है लिया जाएगा क्वालिफाइंग नेचर का। तो इसमें जो पूरा इन्होंने बता रखा है एडवर्टाइजमेंट में, तो इवेल्यूशन के फिफ्टी मार्क्स होंगे, जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि जो डॉक्यूमेंटेशन वगैरह होती है इसमें, तो टोटल जो है हंड्रेड मार्क्स जो है ये इस कैटेगरी के लिए होंगे जो सी कैटेगरी है। तो आगे जो है इन्होंने रिटन ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जो 85 मार्क्स का होगा, इसके लिए सिलेबस के बारे में इन्होंने बता रखा है कि क्या क्या पूछा जाएगा। General English, general Hindi, GK पूछी जाएगी, जिसमें हिमाचल प्रदेश होगा कि जीके होगी, करंट अफेयर होगी, एवरीडे साइंस, सोशल साइंस और लॉजिकल न्यूमेरिकल रीजनिंग जो है पूछी जाएगी ट्वेंटी मार्क्स की। तो टोटल जो है एट्टी फाइव क्वेश्चन जो होंगे एट्टी फाइव मार्क्स के पूछे जाएंगे आपके लिए। तो इन्होंने जो है ये सीरियल नंबर बता रखे हैं, कौन से सीरियल नंबर की जो पोस्ट है उसके लिए जो है ये सिलेबस जो है रहेगा। तो ये आप देख सकते हैं पूरी जानकारी। तो आगे जो उन्होंने बता रखा है तो जे ओ जूनियर ऑफिस असिस्टेंट IT के लिए जो है सीरियल नंबर थर्टीन के लिए जो है ये सिलेबस जो है रहेगा। जनरल नॉलेज रहेगी पच्चीस मार्क्स की, पच्चीस नंबर की, और जनरल नॉलेज रहेगा कंप्यूटर का, कंप्यूटर एप्लीकेशन का, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का, जो सिक्सटी क्वेश्चन सिक्सटी मार्क्स के जो है पूछे जाएंगे। तो ये सीरियल नंबर जो पोस्ट है थर्टी नंबर पे उसके लिए ही रहेगा। तो एटी फाइव मार्क्स का जो है ये पेपर होगा और एटी फाइव क्वेश्चन पूछे जाएंगे। वन एंड हाफ आवर्स की ड्यूरेशन होगी एग्जाम की और twenty times of total number of post category will be ratio जो है होगी। तो आगे इन्होंने जो है इवेल्यूशन के बारे में बता रखा है, जो कि आप सभी को पता ही होगी कि कौन कौन से सर्टिफिकेट के कितने कितने मार्क्स जो है मिलते हैं। तो ये जो है मैंने आपको पूरी जो है डिटेल में जानकारी जो है बता दी है। तो 85 मार्क्स जो है आपके रिटन एग्जाम के होंगे। इसमें से जो है आपके 50 परसेंट मार्क्स जो है matric with given 42.5 marks जो है एग्जाम्पल जो है इन्होंने बता रखा है किस हिसाब से जो है आपके परसेंटेज ऑफ मार्क्स जो है आप ऑब्टेन करोगे क्वालिफाइंग मार्क्स के लिए। तो अगर आप बैकवर्ड क्लासेस से हैं तो एक नंबर आपका वहाँ से जुड़ जाएगा। ये कैटेगरी वाइज जो है इन्होंने बता रखे हैं कि किस हिसाब से जो है आपके इवेल्यूशन के हिसाब से अगर आपने फाइव ईयर डिप्लोमा या सॉरी डिप्लोमा नहीं एक्सपीरियंस अगर आपके पास होगा तो उसके आपके टू पॉइंट फाइव मार्क्स जो हैं जुड़ जाएंगे। तो ये पूरी जानकारी मैंने आपको जो है बता दी है। अगर आपको कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दें, तो पूरी इन्फॉर्मेशन जो है सही से आपको पता लग गई होगी। तो इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनको भी जो है इन लेटेस्ट जो रिक्रूटमेंट निकली है हिमाचल प्रदेश में दो सौ बहत्तर पदों पर जो है ये भर्ती होनी है, तो उनके बारे में उनको पता लग सके। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और इस वीडियो को आप लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको आगे भी जो है ऐसी लेटेस्ट अपडेट जो है मिलती रहे हमारे चैनल द्वारा, कोई भी गवर्नमेंट रिक्रूटमेंट निकले। तो अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।